Hello students, welcome to in my channel smart study. Students, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर फाइव करेंगे, जो कि class 6 की है और सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स। बेटा ये वर्कशीट सिक्स अक्टूबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले बच्चे प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet to know your number, concept of multiplication. तो बेटा देखिए, अगर हम थ्री को फाइव से गुना करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, एंड फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं, तो दोनों एक ही बात है। अगर थ्री मल्टीप्लाई फाइव और फाइव मल्टीप्लाई थ्री दिया जाता है आपको, तो इन दोनों का ही आंसर बेटा फिफ्टीन आएगा। इन दोनों का ही आंसर क्या आएगा, फिफ्टीन। तो चाहे आप थ्री मल्टीप्लाई फाइव लिखिए या फिर फाइव मल्टीप्लाई थ्री लिखिए, एक ही बात है, सेम ही बात है दोनों। देखो दोनों क्या है, इक्वल हैं। तो इसका मीनिंग क्या है, या तो हम फाइव को थ्री बार प्लस कर दें, देखो यहाँ लिखा गया five plus five plus five, या हम थ्री को फाइव बार प्लस कर दें, three plus three plus three plus three plus three, तो आंसर क्या होगा, फिफ्टीन। आइए देखिए क्या कहता है next. What is multiplication? Repeated addition, product by times और multiply. Some time interesting, sorry, some interesting fact about multiplication. If any number is multiply by zero then the product always zero. क्या कह रहा है, अगर हम किसी नंबर को जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं, मान लो आपको ये नंबर दिया गया है, ठीक है, इसको आपको बोला है कि जीरो से मल्टीप्लाई करना है, तो बेटा अगर किसी भी नंबर को हम जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर हमेशा क्या आता है, जीरो आता है। इसे याद कर लीजिए बेटा, ठीक है। किसी भी नंबर को अगर जीरो से मल्टीप्लाई किया जाता है तो आंसर हमेशा जीरो होता है। नेक्स्ट देखो क्या लिखा है, the product of any number and one is the number itself. क्या कह रहा है, मान लो कि आपको ऐसे नंबर दिए, देखो नाइन, इस नंबर को आपको बोला है कि वन से मल्टीप्लाई करना है। हम किसी भी नंबर को अगर वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर हमारा वही नंबर होता है जो क्वेश्चन में दिया गया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फोर एट थ्री एट नाइन। तो हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं, बस ये ध्यान रखना कि अगर कोई भी नंबर आपको दिया जाता है और बोला जाता है कि उसे वन से मल्टीप्लाई करो तो आंसर क्या होगा, वही नंबर होगा। नेक्स्ट देखो क्या दिया गया बेटा, to multiply a number by ten, hundred, thousand we put same number of zero on the right hand side of the number. अगर हमें टेन, हंड्रेड एंड थाउजेंड नंबर दिए जाते हैं तो जितनी यहाँ पर जीरो है ना बेटा, उतनी जीरो हम राइट साइड में लगा देते हैं। जैसे कि देखो टू, ट्वेंटी थ्री को हमें किससे मल्टीप्लाई करना है, टेन से, तो हम कुछ नहीं करेंगे, सीधा टू थ्री और ये यहाँ पे वन जीरो है तो राइट साइड में हम वन जीरो लगा देंगे। अगर यही हमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना होता तो हम टू लगा देते। इसी तरह अगर हमें थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना होता तो थ्री जीरो, जितनी भी जीरो वन के बाद में है उतनी जीरो हम राइट साइड में लगा देंगे। अब देखिए क्वेश्चन बेटा नेक्स्ट क्या दिया गया है, find the product one two three into two three one.
तो हमें क्या करना है, इसका प्रोडक्ट निकालना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करते हैं। तो आइए इसे समझने की कोशिश करते हैं बेटा। देखो वन टू थ्री को हमें किससे मल्टीप्लाई करना है, थ्री टू वन से। तो फर्स्ट हम क्या करेंगे, वन को, वन को पहले थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर टू से मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद वन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो कितना आएगा, देखो वन को थ्री से मल्टीप्लाई किया थ्री, टू से किया टू और वन से किया वन। अब हम करते हैं नेक्स्ट। देखो नेक्स्ट के लिए कलर चेंज कर लेती हूँ जिससे समझना आसान हो जाएगा। अब देखते हैं टू, जब टू को मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि हमने एक नंबर छोड़ा है तो पहले हम यहाँ पे एक जीरो लगा देंगे। अब टू को जब थ्री से मल्टीप्लाई किया तो कितना आया सिक्स, फिर टू से किया कितना आया फोर, इसी तरह वन से किया तो कितना आया टू। ठीक है, नेक्स्ट देखो बेटा क्या दिया गया है, अब दिया गया थ्री, तो थ्री से पहले कितने नंबर छोड़े हमने टू, तो हम यहाँ पे टू जीरो लगा देंगे। समझ में आया, जितने नंबर हम छोड़ते जाते हैं उतने ही जीरो लगाते जाते हैं। अब थ्री को पहले हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री से कितना आएगा नाइन, फिर थ्री को किससे करेंगे टू से कितना आएगा सिक्स, इसी तरह वन से करेंगे तो कितना आ जाएगा थ्री। उसके बाद जब ये नंबर आ जाते हैं उसके बाद हम इनको ऐड कर देते हैं। तो थ्री में थ्री जीरो जोड़ा तो कितना आया तीन, इसी तरह टू और six eight, four plus nine plus one ten और फोर वन यहाँ पे आ गया carry, nine plus one ten और फोर फोर्टीन आया, फोर्टीन का वन यहाँ पे कैरी चला गया, फोर हमने यहाँ पे लिख दिया। इसी तरह देखो six plus one seven, seven और टू नाइन और थ्री, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। बेटा आप थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ऐसे क्वेश्चन करने जो मल्टीप्लिकेशन है आपके लिए इजी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या दिया गया है, the monthly salary of a man is two thousand six hundred twenty five, what is the annual income. तो देखो हम क्या लिखेंगे, मंथली सैलरी कितना है two thousand six hundred twenty five. तो अब हमें एनुअल इनकम इनकम निकालने, तो एनुअल इनकम निकालने के लिए बेटा हमें पता है कि वन ईयर में कितने मंथ होते हैं, ट्वेल्व मंथ। हम लिखेंगे total number of the month in a year twelve, और हम क्या करेंगे ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर देंगे। टू सिक्स टू फाइव को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा थर्टी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब देखिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बेटा क्या दिए गए हैं। देखिए first question, find five six two multiply zero, तो कितना आएगा बेटा, अभी हमने देखा था अगर हम किसी नंबर को जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर कितना आता है जीरो। वेरी गुड। नेक्स्ट देखिए क्या दिया गया है, five seven one multiply one, कितना आंसर हो जाएगा बेटा एट सेवन फोर वन। अगर हम किसी भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर क्या आता है, वही नंबर आता है। हम अभी समझ चुके हैं ना बच्चे इसको। नेक्स्ट देखिए क्या दिया गया, five four six multiply hundred, तो हमने देखा था कि जितनी जीरो यहाँ पे दी गई है उतनी जीरो हम राइट साइड में लगा देंगे, तो आंसर क्या हो जाएगा five four six double zero, है ना। ठीक है बेटा, ये जीरो है। अब देखिए next five four one multiply thousand, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा फाइव फोर वन, उसके पीछे कितनी जीरो लग जाएगी थ्री जीरोस, तो ये इसके आंसर हो जाएंगे बेटा। अब हम करते हैं next question, find the product of four thousand eight hundred fifty one multiply two hundred fifty four, तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं। आइए हम तो आइए करते हैं बेटा इसका आंसर। देखो क्या होगा इसका आंसर, हम पहले कलर चेंज करते हैं। क्वेश्चन था देखो five four eight five one को हमें किससे मल्टीप्लाई करना है, टू फाइव फोर से। तो देखो वही होगा, पहले फोर को हम इससे वन से, फिर फाइव से, फिर वन से, फाइव से, फिर एट से, फिर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा वन नाइन फोर जीरो फोर। उसके बाद जब फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे तो पहले बेटा हम एक ज़ीरो यहाँ लगा देंगे, फाइव को फिर वन से, फाइव से, एट से और फोर से मल्टीप्लाई करना है तो ये आंसर आएगा। उसके बाद नेक्स्ट है टू से, जब टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो उससे पहले क्योंकि हमने टू नंबर यहाँ पे छोड़े हैं तो यहाँ पे क्या लग जाएगा, टू ज़ीरो लगा देंगे, ठीक है। जब टू से मल्टीप्लाई करेंगे, टू से पहले वन को मल्टीप्लाई करेंगे टू आएगा। अब फाइव को फाइव को टेन से मल्टी सॉरी टू को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन आएगा, तो कैरी चला जाएगा, यहाँ जीरो आया और नेक्स्ट यहाँ पे कैरी चला जाएगा, ठीक है, कैरी फॉरवर्ड होगा, ये चीज़ का ध्यान रखिएगा बेटा। तो बेटा थोड़ी सी आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको बहुत अच्छे से आ जाएगा। इसी तरह जब टू देखो फोर को एट से टू को एट से मल्टीप्लाई किया, टू को हमने क्या किया बेटा, एट से मल्टीप्लाई किया, कितना आएगा सिक्सटीन, क्योंकि वन कैरी था यहाँ पे, तो ये कितना हो जाएगा सेवनटीन। इसी तरह फोर को जब टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा एट, क्योंकि ये क्या है सेवनटीन है, तो यहाँ से एक कैरी हो जाएगा, यहाँ कितना आ जाएगा नाइन। अब इनको क्या कर दिया जाएगा बेटा, इस नंबर को ऐड कर दिया जाएगा, इस नंबर को क्या कर दिया जाएगा, ऐड कर दिया जाएगा। देखो फोर को कितना हो जाएगा फोर, फाइव का फाइव आ जाएगा। अब फोर में हम कितना जोड़ें, कितना आएगा नाइन, फोर फाइव और फोर कितना हो जाएगा नाइन, नाइन में टू ऐड करेंगे कितना हो जाएगा इलेवन, तो इलेवन यहाँ पे वन कैरी चला जाएगा, ठीक है। अब देखिए नाइन और वन टेन, टेन और टू ट्वेल्व, तो टू यहाँ पे आया, वन फिर यहाँ पे कैरी चला जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। समझने की कोशिश करो बेटा। देखो सेवन और वन एट, एट और one nine, ten eleven twelve thirteen, thirteen यहाँ पे आया थ्री और वन यहाँ पे कैरी चला गया, थर्टीन ऐसे लिखेंगे ना तो वन यहाँ पे कैरी चला जाएगा। अब देखो नाइन और वन टेन, टेन और ट्वेल्व यहाँ पे आ जाएगा, तो ये इसका आंसर हो जाएगा बेटा twelve lakh thirty two thousand one hundred fifty four इसका आंसर होगा। आइए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बेटा। देखिए क्या दिया गया क्वेश्चन बेटा, a box contain 480 packets of biscuits, each packet has 12 biscuit, how many total biscuits are there in a one such box. क्या कह रहा है कि एक बॉक्स है जिसके अंदर कितने हैं 480 बिस्किट्स के पैकेट रखे हैं। देखो कितने पैकेट रखे हैं 480, जिसमें से अगर एक पैकेट की बात करी जाए तो एक पैकेट में कितने हैं 12 बिस्किट हैं, तो टोटल बिस्किट्स यहाँ पर कितने हैं। तो आइए करते हैं बेटा इसको हम। तो देखिए बेटा फर्स्ट हम लिखते हैं बिस्किट इन अ पैकेट, एक पैकेट में कितने बिस्किट्स थे 12। Biscuit packet in a box, box में कितने पैकेट थे 480। तो टोटल बिस्किट, टोटल बिस्किट के लिए क्या करेंगे 12 मल्टीप्लाई 480। क्या किया जाएगा बेटा 12 मल्टीप्लाई 480। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। देखो क्या किया जाएगा बेटा, जब 480 को 12 से मल्टीप्लाई किया जाएगा तो देखो क्या होगा, पहले हम क्या करेंगे, टू को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा ज़ीरो, टू को हम एट से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन का सिक्स यहाँ पे आ जाएगा, वन यहाँ कैरी हो जाएगा। उसके बाद टू को हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा एट, एट प्लस वन जो कैरी फॉरवर्ड होता है वो प्लस कर देते हो कितना हो जाएगा नाइन। इसी तरह देखो फर्स्ट हमने यहाँ पे वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हम यहाँ पे ज़ीरो लगा देंगे, उसके बाद फोर एट्टी को अगर वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर एट्टी आएगा, और उसके बाद इन दोनों नंबर को हम ऐड करेंगे तो कितना आएगा फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड सिक्सटी। तो बेटा आप आज की जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है, अपनी वर्कशीट कंप्लीट करके अपनी टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.